तो चलिए इस question को देखते हैं क्या दिया तो stream point and the ice point of a mercury thermometer are marked as 80 degree and 20 degree what will be the temperature in centigrade mercury scale when this thermometer reads 32 degree तो इस तरह के question में यह formula के use करते है कि ती माइनस टी आई बाइ टी एस माइनस टी आई यह constant होता है ती जो है यह है कि जिस temperature को एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में चेंज करना है ती आई हो गया ice point टी एस हो गया stream point और टी आई ice point यह constant रहता है for example अगर देख लिए 30 degree Celsius को Fahrenheit scale में चेंज करना है तो क्या करेंगे टी में डाल देंगे ऐसे लिखेंगे कि टी सी माइनस टी आई by ts minus ti is equal to tf minus ti by ts minus ti तो यहां TC में डाल देंगे 30 minus ice point जो होता है Celsius में 0 30 minus 0 by ts में डाल देंगे 100 क्योंकि Celsius में stream point 100 होता है 100 minus 0 तो ऐसे इस तरफ कर देंगे tf में डाल देंगे वो निकालना हमें ti हो गया ti में डाल देंगे ice point होता है 32 by stream point होता है Fahrenheit में 212 so 212 minus 32 इसी तरह से tf का value आ जाएगा तो अभी इस question को लिखते हैं इसमें क्या दिया है इसमें steam point दिया है 80 ice point दिया 20 और 32 को हमें change करना Celsius में तो ऐसे करेंगे कि 32 लिखेंगे चेंज करना इसे माइनस ice point है 20 by stream point हो गया दिया है 80 माइनस ice point 20 इसको equal to लिखेंगे Celsius में निकान लाना TC माइनस Celsius में ice point होता है 0 by stream point होता है 100 माइनस 0 तो अब TC को solve कर ले रहे हो गया 12 by 60 is equal to TC by 100 तो यहां से आ जाएगा 1 by 5 तो है जाएगा TC is equal to 20 degree Celsius तो यह सी इसली आंसर आजाता है